जहें हिन दोस्तों स्वागत आपका हमारी यूट्यूब चैनल में आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए हापर हिंदी साहित में बहुत ही महत्वण कॉस्चन आंशर तो वीडियो को पूरा वस्त देखेगा अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सस्क कर लें वीडियो को लाइक कर लें और ज्यादा से ज्यादा वीडियो को सेयर करें रोज अपनी एक लास रात्री में दस वजी अपनी रिकलास है तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को सभी लोग आ जाईए महत्वण कॉस्चन आंशर यहां पर और लाइक से रवस् आत्की वाप्ति सीर्शक से नाट्यांतर किसने किया है बताईए क्वास्चन नंबर 193 का सही राइट आंसर चैन करना है क्या होगा राइट आंसर लबली जी आका जी नितू जी सभी लोग आ चुके हैं विल्कुल क्या होगा राइट आंसर चार विकल्प दिए गए हैं यहांने भी चैन किया है उनका सही राइट आंसर है ग्रीश रस्तोगी आप सभी का विल्कुल सही आंसर होगा अंगला क्वास्टन क्या पूंचा गया है देख लेते हैं क्वास्टन नंबर यहां पर आप से पूंचा गया है 194 व प्रयमचंद्र है या फेर प्रसाद हैं हर्योद है ये चारवे कलप आपके दिये गये है question मत कूण कूँचा क्या है आपसे question number 194 है और right answer होगा ठेट हिंदी में पन्यास लिखने वाले कौन है हर्योद right answer होगा विकल्प number D जिन्वाने भी चैन किया है उनका सही answer है विल्कुल सही विकल्प number D आप सभी का right answer है ठेट हिंदी में पन्यास लिखने वाले लेकक अविध्यास अपाद्या हर्योद है ठेट हिंदी का ठाट अधिकला पूल हर्योद जी के ठेट हिंदी के प्रिसिद्ध पन्यास मानी जाते हैं राकी जी विल्कुल चाहिए वादपड़ी अंगला question देखे पंडित के सोरिलाल गोस्वामी को पन्यास जिसमें पन्यास निमलिकत में से कौन सा नहीं है देखे आपको नहीं बताना यहाँ पर question नमबर 195 में तो तरुन तपस्वनी या फिर रजिया बेकम या रंग महल में हला हल या फिर राज कुमारी या फिर भोजपुर का ठग तो यह आपके चार विकल्प हैं दो विकल्प में से याप चैन कीजे का कौन सा राइट आंसर होगा पंडित के सोरिलाल गोस्वामी का उपन्यास नहीं है नहीं बताना है तो राइट आंसर होगा रादावाई जी विकल्प नमबर दी राइट आंसर भोजपुर का ठग जो है यह आपका सही आंसर होगा विकल्प नमबर दी राइट आंसर है शोरिलाल गोस्वामी जी के अपन्यास तिलिसमी अपन्यास शीश महल सुल्ताना रजिया बेगम रंग महल में हला हल लीलावती आदर से सती अंगूठा अंगूठी का नगीना जिंदे की लास मस्तानी और तर्वेणी आदी ये जो है इनके तिलिस्मी उपन्यास माने जाते हैं के सोरी लाल को सौमी के क्वास्चन नंबर आप से पूँचा गया है। यहां पर 196 मंगल सूत्र सीर्सक अदूरे उपन्यास के लेकाग का नाम बताजिए। ये क्वास्चन तो सभी लोग से बनेगा क्या होगा राइट आंसर चेन कीजेगा क्वास्चन नंबर 196 में राइट आंसर मंगल सूत्र चीशक अधूर उपन्यास के लेखक का नाम बताना है और आप सभी का सही राइट आंसर आ रहा है सरफ जोज्जी विकल्प नंबर भी राइट आंसर होगा यानि की प्रेमचंद्र राइट आंसर लगा देते हैं विकल्प नंबर भी में सही आंसर विलकुल सही मंगल सूत्र जो है अधूर उपन्यास माना जाता है प्रेमचंद्र जी का और सेवा सदन प्रेमस्रम रंग भूमी गोवन निरमला गोदान ये आदि जो हैं प्रेमचंद्र जी के उपन्यास है गवग टीनी कहानिया लिएट provides के आट वागों में शंकलित हैं इनकी तीन सो कहानिया कि इनकी प्रेमचंजी की पूँची जाती हैं इन्होंने कितनी कहानिया लिखी हैं तो लगबग तीन सो कॉश्य नमबर आपसे पूँचा गया है याँ पर 197 वह कॉश्य की जैसंकर पर साथ की अधूरे उपन्यास का नाम बताईए मंगल सूत्र, तितली, इरावती या फिर कंकाल कॉश्य नमबर 197 में चेहन करना है राइट आंसर क्या होगा सही आंसर बताईए अधूरा उपन्यास बताना है, अधूरे उपन्यास कौन सा माना जाता है जैसंकर पर साथ जी का तो इरावती यहाँ पर वह सारे लोग बता रहे कि विकल नमबर सी में राइट आंसर लगा दीजे इरावती एक अधूरा उपन्यास माना जाता है जैसंकर प्रसाद जी का जो कि एक एत्यासिक उपन्यास है और कंकल तिदली भी प्रसाद जी के उपन्यास माली जाते हैं क्वास्चे नमबर आपसे यहां पर एक सो अंठानवे पूंचा गया है कि अबामन दास इनमे से के सो पन्यास का पात्र है वह उपन्यास वताइए गोदान है परती परिकता है बलच नमा है मेला आचल है एक सो अंठानवे में चैन कन्ना है सही आंसर वताइए क्या होगा विकल्थ नमबर डी राइट आंसर है मेला आचल मेला आचल आप सभी का सही राइट आंसर होगा विल्कुल चाही बामन दास मेला आचल उपन्यास का पात्र है जिसकी रचिनाकार पूंचा जाता है आंचले को पन्यास कार मानी जाते हैं फणिस्तोनाथ रेणू और 1921 इसक तपा और जुलूस इनके अन्व पन्यास माने जाती हैं पॉस्चिन अंगला पूंचा गया इनमें से कौन सव पन्यास राही मासुम रजा द्वारा लिखे थे बैए आपके लिए बताना है नूतन ब्रहमचारी, आदा गाउ, काला जल या फिर पुनर नभा 199 में चैन करना है सही आंसर क्या होगा बता ये इनमें से कौन सव पन्यास राही मासुम रजा द्वारा लिखे थे तो आप सभी का राइट आंसर होगा, मन जी, मीना जी, क्या है राइट आंसर? विकल्प नंबर भी राइट आंसर है, यानि की आदा गाउं सही राइट आंसर होगा आदा गाउं आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही आंसर आप लोगों ने चैन किया है इमासुम रजा का उपन्यास यादा गाउ और टूपी सुकला उसकी बूंद सीन पचत्तर दिल एक साधा कागजिनी के उपन्यास माने जाते हैं question number आपसे दोसों यहाँ पर क्या पूंचा गया है दोसों वह question दिया गया है बानवट्ट की आत्मकता है यह क्या है एक नाटक है एक आत्मकता है एक जीवनी है या फिर एक उपन्यास है question number 200 का सही right answer चैन करना है चार विकल्प आपके दिये गए हैं क्या होगा right answer बताईए बानवट्ट की आत्मकता इसके लेकक यह बताना है कि एक इस विदा की रचिना है और इसके लेकक कौन है तो ये एक उपन्यास माना जाता है बानवर्ट की आत्मकता उपन्यास विदा की रचना है अजारी पर साथ दुवेदी जी का एक उपन्यास माना जाता है बानवर्ट की आत्मकता question number आपका नहां पर पूंचा गया है 201 question यहां पर गया गया है देख लेते हैं महत्पूर्ण question पूंचा गया है कि राजंद्रियादाव और मन्नु भंडारी द्वारा संयक्त रूप से लिखा गया उपन्यास बताना है question number 201 में सारा आकास आपका वंटी मुर्दा सराय या फिर एक इंच मुस्कान तो महत्पूर्ण question पूंचा गया है और आप सभी का right answer होगा present education जी क्या होगा right answer राजंद्र आदव और मन्नु भंडारी द्वारा संयक्त रूप से लिखा गया उपन्यास बताना है जिसका यहाँ पर जो right answer है डी right answer होगा एक इंच मुस्कान एक इंच मुस्कान बिल्कुल चाई बहुती महत्पूर्ण question है संयक्त रूप से लिखा गया उपन्यास माना जाता है राजंद्र यादा और मन्नु भंडारी जी के द्वारा बिल्कुल सही अंगला question देखे question number आपका यहाँ पर 202 पूँचा गया है कि महाबो जो पन्यास की लेखी का कौन मानी जाती है ममता कालिया, किष्णा सुबती, मन्नु भंडारी या फिर सानी 202 का सही right answer चैन कना है क्या होगा right answer अरुन जी बिल्कुल तो यहाँ पर आप सभी का सही answer होगा 202 में महाबो जो पन्यास की लेखी का मानी जाती है कौन मन्नु भंडारी मन्नु भंडारी आप सभी का सही answer विकल्प number C right answer होगा महाबो जो आपका वंटी यह दो जो हम पिरसित तो पन्यास मानी जाते है किनके मन्नु भंडारी जी के अंगला question क्या पूँचा क्या है कट गुलाब कट गुलाब पूँचा यह किसकी रचना मानी जाती है महत्री पुस्पा चित्रा मुदगल या फिर मिर्दूला गर्ग या फिर अलका सराओगी बताई question number 203 में सही right answer चेन करना है चार विकलप आपके दिये गए है कट गुलाब किसकी रचना मानी जाती है तो आप सभी का सही right answer होगा यहाँ पर विकलप number C आनि की मिर्दूला गर्ग मिर्दूला गर्ग लगाते है right answer विकलप number C में विल्कुल सही right answer होगा विकलप number C कट गुलाब मिर्दूला गर्ग की गिर्ती है जबकि जो मेत्रे पोस्पा का प्रत्रमक उपन्यास चौक माना जाता है चित्रा मुद्गल का आंबा उपन्यास है और अरलका सरावगी का उपन्यास है कली कता बाया बाइपास समकालीन हिंदी उपन्यास है एक कली कता बाया बाइपास question number आप से पूंचा गया है दोसो चारवा question यहाँ पर दिया गया है देख लेते हैं मेला आचल किस पिरकार का उपन्यास है यह आप से पूंचा गया है बताईए क्या होगा right answer सिर्राम जी बताईए राजनेर्टे को पन्यास है एक आधर सवाधी उपन्यास है आंचले को पन्यास है या पिर एतिहासे को पन्यास है तो question number 204 में आप सभी का सई right answer होगा मेला आचल किस पिरकार का उपन्यास है तो आप सभी का सई right answer है ये एक आंचले को पन्यास माना जाता है मेला आचल रेणू जी का एक उपन्यास है बिल्कुल चहीज जुलूस दिर्गतापाथ कितने च्वारा है कलंक मुप्ती दीके अन्यू पन्यास माने जाते है कॉस्चन आपका यहाँ पर 205 है मानस का हंस उपन्यास के लेका कौन माने जाते है लबली जी बताइए क्या होगा सही राइट आंसर अमरित लाल नांगर है या स्पाल है रेणू है या फिर अग्गे है तो मानस का हंस उपन्यास के लेका बताना है और आप सभी का सही राइट आंसर होगा question number 205 में विकल्प number यहाँ पर एक right answer है यानि कि अमरित लाल नांगर अमरित लाल नांगर जी का एक उपन्यास माना जाता है कौन सा मानस कहन से विकल्प number एक राइट आंसरों का बिल्कुल सही answer आप लोगों ने चैन किया है अंगला question देखे question number यहाँ पर पूंचा गया है 206 वा question दिया गया है जूटा सच उपन्यास के लेखक कौन माने जाते हैं अग्ये, मुप्तिबोद यास्पाल या फिर हजारी पर साथ दुबेदी बताई नित्तु गुपता जी क्या होगा right answer question number 206 में कि जूटा सच उपन्यास के लेखक बताना है लगविंदर जी वादबनिया विकल्प नमबर यहाँ पर c right answer होगा यानि कि ए माना जाता है किनका यास्पाल जी का यास्पाल सही answer होगा विकल्प नमबर c जिन्होंने भी चैन क्या है उनका right answer है अंगला question क्या पूंचा गया है question नमबर 207 है महत्वकून question यहाँ पर दिया गया है प्रतिग्या उपन्यास के लेखक आपके लिए चैन करना है कौन माने जाती है बताए प्रतिग्या उपन्यास के लेखक है नांगरजुन जी है रेणू है प्रतिग्या उपन्यास विदा की रचना है और यह उपन्यास माना जाता है किनका यह माना जाता है प्रतिग्या गवन कर्मूमी गोदान और मंगल सूत्र जो की एक अपन्यास माना जाता है यह प्रेम्चन जी की उपन्यास दिये गए है कौस्चन नमबर यहाँ पर आपसे पूंचा गया है 208 पर कौस्चन दिया गया है कि चोख उपन्यास की लेखका कौन है अभी पढ़ा था पन्ये चोख उपन्यास किनका है बताए कौस्चन नमबर 208 यहाँ पर दिया गया है वो जो चोख उपन्यास है यह माना जाता है किनका मेत्रे पौस्पा, मिर्दूला गर्ग ममता कालिया, मन्नू भंडारी तो राइट आंसर है यह उपन्यास माना जाता है मेत्रे पौस्पा जी का विकल्प नमबर 1 यहाँ पर सही राइट आंसर होगा विल्कुल सही राइट आंसर है विकल्प नमबर 1 जनों ने भी चैन क्या है उनका सही राइट आंसर होगा अंगला पौस्चन देखते है question number यहाँ पर पूंचा गया है question number 209 है क्या दिया गया है देख लेते हैं question number 209 इनमें से कौन सा पन्यास जीवनी परक है जीवनी परक पन्यास आपके लिए बताना है खंजन नयन, म्रगनई नी, आपका बंटी या फिर कली कता बाया बाईपास बताईए question number 209 का सही right answer चैन कनना है कि इनमें से कौन सा पन्यास जीवनी परको पन्यास माना जाता है और right answer है विकल्प number क्या right answer विकल्प number एक सही answer है खंजन नयन खंजन नयन याँ पर सही answer लगा देते हैं सभी लोगों का बहुत बढ़िया सभी के पता है विकल्प number एक सही answer है खंजन नयन अमरित लाल नांगर जी के द्वारा सूर्दाजी के जीवन पर आधारित जीवनी परको पन्यास है अमरित लाल नांगर जी के अमरित लाल नांगर जी ने तुलसी दास्ट के जीवन पर आधारित तो पन्यास लिखा है कौनसा मानस का हंस और जो खंजन नयन है ये सूर्दाजी के जीवन पराधर जीवनी पर को पन्यास माना जाता है question number 210 आप से पूंचा गया है नियमने लिखत कता करतियों में से किसका संबंद कासी से नहीं है बताइए क्या होगा right answer 80 का 80 गली आंगे मुड़ती है जीनी जीनी मीनी चदर्या या फिर अलग अलग बैतरनी बताइए 210 का right answer चैन कना है मत कौन question पूंचा गया है और आप सभी का right answer का प्रित्मा जी कि नियमने लिखत कता करतियों में से किसका संबंद कासी से नहीं है अलग अलग बैतरनी आपका right answer होगा विकल्प नंबर D जीनों ने भी चैन क्या है उनका सई right answer है मत कौन question पूंचा गया है आप सभी का सई answer है बिल्कुल चाहिए question number 211 यहां पर गया गया है देख लेते है question number 211 क्या पूंचा गया है देखे question number 211 है बर्ग बैस्ट्रम में इवं बर्ग चेतना प्रियमचंद के कि सुपन्यास का मूल आधार माना जाता है question number 11 में पूंचा गबन गोदान नर्मला या पिर प्रियमचंद दता जी बर्ग बैस्ट्रम में इवं बर्ग चेतना प्रियमचंद के कि सुपन्यास का मूल आधार है और आप सभी का सई right answer होगा ग्याराय का विकल्प नंबर भी right answer है बिलकुल सही गोदान राइट answer लगा देते हैं गोदान आप सभी का सई आंसरों का बर्ग बैस्टम में बर्ग चेतना प्रियमचंद जी के गोदान उपन्यास का मूल आधार है प्रियमचंद जी ने ग्रामिर जीवन का इतना जीवन ते चित्रन किया है जो अन्यत्र कहीं नहीं मिलता है बिलकुल सही बहुत बढ़िया अंगला question देखे परिक्ष गुरू को बताइए जाजगिरेशन ने मिस्रवंदू ने आचार सुकल ने या फिर महावीर प्रसाद दुबेदी ने क्या होगा राइट आंसर कौस्च रंबर आपसे पूंचा क्या है दो सो बारहे और दो सो बारहे का सही राइट आंसर हो आ रहा है आपर विकल्प नंब पर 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 लेखेत उपन्यास पर इच्चा गुरू को आचार सुकल जी ने हिंदी में अंग्रेजी डंक का पहला उपन्यास कहा है और इसमें सबसे बड़ी साधारन सी कता है एक अमीर के विगणने और अपने एक सच्चे मित्र की सायता से सुधन्ने की घटना इसमें बढ़ने थे इसमें नेतिक उपदेश की वालता है उपन्यास रहस्त को आचार महागीर फिर साथ दुबेदी ने पहला उपन्यास माना है उपन्यास रहस्त को पास्चे नंबर 213 पूंचा गया है कि समुए एक का मिलान समुए दो से करना यानि कि सूची एक को सूची दो से सुमिलित करना है कूट भी दे गए हैं जिनकी सायता से आपको सही विकल्प का चैन करना है चलिए कर देते हैं यहां पर आपके उपन्यास दिये गए यहां पर उनके उपन्यास क दिये गए हैं मानस के हंस मानस का हंस के कौन हो जाएंगे तो आप सभी का सभी राइट आंसर होगा मानस के हंस अमरित लाल नांगर जोटा सच के कौन हो जाएंगे जोटा सच के हो जाएंगे असपाल और टेड़े मेड़े रास्ते के कौन हो जाएंगे बगबती चरण बर्मा और मरी हुई मछली इसके कौन हो जाएंगे यह तो आपका सुमेलती ही है राज कमल चौधरी तो विल्कुल चाहिए विकल्प नंबर सी आप सभी का राइट आंसरों का विकल्प नंबर सी जनौनवी चैन क्या है बहुत बढ़िया अंगला क्वास्चन देखते हैं पॉस्चन नंबर आपका यहाँ पर पूँचा गया है अंगला क्या पूँचा गया है देखलेते हैं कि राजन्द यादव और मन्नु बंडारी ने सयक दूरूप से एक उपन्यास की रचना की थी वह उपन्यास कौनसा है वह आपके लिए इहां पर बताना है कौनसा उपन्य पर देख लेते हैं कौश्य नमबर आपका दिया गया है आपर 215 कि बया का गोंसला उपन्यास के लेकक कौन माने जाते हैं बया का गोंसला बताइए धर्म वीर भारती लक्ष्मी नाराय लाल देवेंदर सत्यार्थी फनिस्वन नाथ रेणू तो आप सभी का चाहिए राइट आंसर है आपर वया का गोंसला उपन्यास के लेकक माने जाते हैं कौन माने जाते हैं बिकल्प नमबर आप सभी का भी राइट आंसर है लक्ष्मी नारणलाल राइट आंसर होगा लक्ष्मी नारणलाल राइट आंसर है बिल्कुल चाहिए बहुत बढ़िया जिन्होंने भी चेहन किया है उनका राइट आंसर है वया का गोंचला वो पन्यास के लिए कर डाक्टर लक्ष्मी नारणलाल जी है जिनके अन्नो पन्या से काले फूल का पौधा और बड़ी चंपा छोटी चंपा इनके दो अन्नो पन्यास माने जाती हैं कॉस्चन नमबर आपका दोसों सूलय है कि सूची हिक का मिलान सूची दो से कीजिएगा कूट की सायता से चलिए सूमिलित कर देते हैं आपर चार कूट दिये गए हैं आपके यहां पर कूट दिये गए हैं तो लाल्टेन की च्छत उपन्यास किन का माना जाता है जस्वीर जी बताइए मेगा जी क्या होगा राइट आंसर लाल्टेन की च्छत इसके हो जाएंगे कौन यह तो निर्म वंदी के 55 खंबे लाल दिवारें उसा प्रियम्बदा इस परकार यहां पर सुमेलित किये गए हैं विल्कुल चाही राइट आंसर हैं मिकल्प नमबर यहां पर एक जिन्वना भी चैन किया है उनका राइट आंसर होगा अंगला क्वास्चन देखे क्वास्चन नमबर 270 आप स सेबसदन, गबन या पर रंग भूमी तो पॉस्चन नमबर 270 का सही राइट आंसर होगा प्रियम्चन जी द्वारा उर्दु भासा में लिखा गया उपन्यास बाजारी होस्ण का हिंदी रूप आंतरन वताना है तो आप सभी का सही राइट आंसर है सेबसदन यानी की विकल प्रियम्चन जी द्वारा उर्दु में लिखा गया उपन्यास बाजारी होस्ण का हिंदी रूप आंतरन सेबसदन की नाम से पिर सित्थ है क्वास्चन नमबर आपका 218 यहां पर दिया गया है देख लेते हैं क्वास्चन नमबर 218 क्या पूंचा गया है कि काला जलो पन्यास के लेका कौन माने जाते हैं बताइए काला जलो पन्यास है चार वेकल पाक के देगा है 218 का सही आंसर चैन कीज़ेगा और एक बार वीड सरीता जी तो काला जलो पन्यास के लेकक माने जाते हैं कौन सानी सानी राइट आंसर लगा देते हैं विल्कुल सही आंसर होगा विकल्प नंबर सी काला जलो पन्यास के लेकक सानी है इनका पूरा नाम अगर पूंचा जाए गुल सेर खां सानी इनका पूरा नाम है अंगला क्या है कॉस्चन नंबर आपका हाँ पर है 119 जो कि बहुती महत्वकून क्वाश्चन एक पती के नोट से कहानी के लेकक बताना है कौन माने जाते हैं गिरी राज के सोर हैं बैंदर वल्ला है गोविंदर मिस्र है राजी सेठ हैं बताए अनुका जी विल्कुल करवा देंगे तो कॉस्चन नंबर 298 का राइट आंसर चैन करना है विकल नंबर भी राइट आंसर होगा यानिकी एक पती के नोट से के लेकक हो जाएंगे कौन महंदर वल्ला महंदर वल्ला राइट आंसर लगा देते हैं बिल्कुल सही महंदर वल्ला है गिरी राज के सुर द्वारा लि तो एक राजी सेट की कहानिया मानी जाती है कॉस्चन आप से पूंचा गया है आपर 220 वा कॉस्चन है कि आपका बंटी उपण्यास किसने लिखा है तिना सरल कॉस्चन पूँचा गया है कि सभी लोगों का सई राइट आंसर होगा क्या होगा राइट आंसर आपका बंटी उपन्यास किसे ने लिखा है तो आप सभी का सही राइट आंसर है मन्नु बंडारी नुपमा सिवती सिवानी राजी सेट तो विकल्प नंबर एक सही आंसर है यानि कि मन्नु भंडारी सही आंसरों का मन्नु भंडारी जी का एक उपन्यास है आपका बंटी बिल्कुल सही और मन्नु भंडारी द्वारा लिकेत अन्नु पन्यास है महाबोज और एक इंच मुस्काल अंगला कॉस्चन देखते हैं कॉस्चन नमबर आप सभी का यहाँ पर कौन सी पुस्तख जो भारत पाकिस्तान वाजन को लेकर नहीं लिखी गई आपसे दोशंग्तराइब राग दर्वारी बताईब यह एक पत्नी के नोट्स रहा किंद रहलाई बिल्कुल बहुत बढ़िया तो Q221 का राइट आंसर बताना है रचनाओं में से कौन सी एक एंसी पोस्तक है जो भारत पाकिस्तान वाजन को लेकर नहीं लिखी गई है विकल्प नंबर D राइट आंसरों का रागदरवारी रागदरवारी सही आंसर लगा देते हैं विकल्प नंबर D मे बिल्कुल सही रागदरवारी सही आंसरों का जबकी तमस आदा गाउं कितने पाकिस्तान रचनाओं का विसा वारत पाकिस्तान वाजन से सम्बंदित है रागदरवारी उपन्यास इन से सम्बंदित नहीं है श्रीलाल सुकल जी का ये उपन्यास माना जाता है रागदरवार अंगला question क्या है तो देख लेते हैं question number आपका 222 यहाँ पर पूंचा गया है दीवार में एक ख्लकी रहती थी उपन्यास की रचना किसने की है बताईए question महत्वोण है question number आपका यहाँ पर 222 पूंचा गया है और आप सभी का सभी right answer होगा और्वेंद जी क्या होगा right answer दीवार में एक किल की रायती ती उपन्यास की रचना की है किनोंने तो D right answer है यानि कि बिनोद कुमार सुकल सही right answer होगा बिनोद कुमार सुकल जनोनस यानि क्या है विकल्प नमबर D उनका सही right answer होगा अंगला question क्या पूँचा गया है question number आपसे 223 पूँचा गया है मत्तपून question है कि प्रयमचन जी का कौन सा उपन्यास गांजिबाद से प्रभावित है वैव उपन्यास आपके लिए बताना है गोदान है करमभूमी है रंगभूमी है सेवा सतन है तो सही answer है आप सभी का इहां पर रादिका जी मायराम जी विकल्प नमबर इहां पर 23 में होगा विकल्प नमबर C राइट आंसर रंगभूमी प्रयमचन जी का कौन सा उपन्यास गांधिबाद से प्रभावित है रंगभूमी राइट आंसर लगा देते है विकल्प नमबर C में सही answer जिसका प्रकासन 1924 इसका प्रकासन माना जाता है बनारस से लेकर राजिस्तान की कता इसमें ब्याप्त की गई है इसका प्रमुक पात्र सूरदास है ये question तो बहुत ही पूँचा जाता है कि सूरदास के सू पन्यास का पात्र है तो रंग मुमी याद रखिए बहुत ही मत्कून question पूँचा जाता है ये अंगला question देखते है पॉस्चिय नमबर आपसे यहाँ पर 224 पूंचा गया है आंचले को पन्यासों का प्रवरतक किसे माना जाता है बता ही पॉस्चिय नमबर 224 का सही आंसर नागरजुन, सिविप पूजन सहाई, पलंसो नाथ रेणू या फिर सिव परसाद मिस्र तो राइट आंसर है आप सभी का, आंचले को पन्यास कारों का प्रवरतक बताना है, तो कौन मानी जाते हैं, सभी लोग बता रहे हैं, विकल्प नमबर C यानि की फण सुननात रेणू जी, रेणू राइट आंसर बता रहे हैं, सभी लोग तो विल्कुल चाही, रेणू जी क हिंदी साइट में आंचले को पन्यास कारों के जन्मदाता की रूप में माना जाता है, प्रस्थ्थ हैं, इनके प्रमुक आंचले को पन्यास है, मेला आचल, पर्टी परिकता, जुलूस, दिरगता पार, कितने च्वारा है, पल्टू बाबू रोड, राम रतन राइए, इन का पूर पन्यास माना जाता है, बिल्कुल सही, जब की देखिए, ब्यातिनाद मिस्र, स्वपूजन सहाय, स्वपरसास है, आदी आंचले को पन्यास कारी की रूप में प्रस्थ्थ हैं, कॉस्चिन नमबर 225 आप से पूंचा गया है, मंदू जी देख लेते हैं, कॉस्चिन या फिर निर्मला गुराडिया, गुलाम मंडी की पूंचा है, आप से लेकिका कौन मानी जाती हैं, पन्यास विदा की रचिना मानी जाती है, चार विकल्प आप कि यहाँ पर दिये गए हैं, और राइट आंसर है, गुलाम मंडी की लेकिका है, निर्मला गुराडिया, वि विल्कुल सही चुनीता जी डी जनौनावी चैन क्या है उनका सही राइट आंसर होगा अंगला कॉस्चन है फरिष्टे निकले की मुख पात्र कौन है बताइए इसकी मुख पात्र बताना चंपा वहू बेला वहू नर्गिस वहू चमेली वहू दो सो चब्विस वा कॉस्चन है और इसका राइट आंसर होगा चब्विस का फरिष्टे निकले की मुख का पात्र पूछा है आपसे चब्विस का विकल्प नंबर भी राइट आंसर लगा देते हैं बेला वहू राइट आंसर होगा आप सभी का क्या होगा राइट आंसर बेला वहू राइट आंसर है ब बिल्कुल सही और इसके अन्पात्र तितलियों बसंति हैं पॉस्चिन नमबर आपसे 227 यहां पर पूंचा गया है उपन्यास के तत्तों में कौन सा नहीं है नहीं बताना है आपके लिए कथावस्तू चरित्र चित्रण कतोप कथन या फिर रंगनर्दिष तो क्या होगा सही अंसर उपन्यास के तत्तों में कौन सा नहीं बताना है तो नहीं में तो होग जाएगा आपका विकल्प नंबर क्या होगा राइट आंसर विकल्प नंबर डी राइट आंसर रंगनर्दिष रंगनर्दिष राइट आंसर लगा देते हैं विकल्प नंबर डी जनोंने भी च सेली में कतोब कथा ने देश काल कथा विकास उचरती चत्रण के द्वारा अपना उद्देश से सित्ध करता है जब कि रंग निर्देश पन्यास की तत्व की अंतरगत नहीं आता है विल्कुल सही बहुत बढ़ी अंगला क्वास्चन देखते हैं क्वास्चन आपसे यहां प अजारी परसात अबेदी जी ने नामबारसें जी ने या पर स्रीकर्षन लाल जी ने बताईए देवकी नंदन खत्री जी के प्रतम उपन्यास चंद्रकांता को हिंदी का प्रतम उपन्यास किसने माना है और राइट आंसर है अट्टाइस का लबली जी विल्कुल सही मोज विकल्प नंबर डी राइट आंसर है डाक्टर स्रीकर्षन लाल सही आंसर होगा बिल्कुल सही राइट आंसर है बहुत बढ़िया विकल्प नंबर डी जनों ने भी चैन किया है उनका सही आंसर हां पर है अंगला क्वास्चन क्या पूंचा क्या है आपर किस भासा में उप पन्यास को कादंबरी कहते हैं और आप सभी का सभी का रहां साम्यचा को पन्यास को कादंबरी कहते हैं मराथी राइट आंसर लगा देते हैं फ्रेंका जी विकल्प नंबर डी यहां पर जन्हों ने भी चैन किया है मराथी उनका सही आंसर होगा बिल्कुल सही बहुत बढ़िया मराथी भासम उपन्यास को कादंबरी कहते हैं गुजराती में नवल कता काईते हैं बंगला में अगर पूँचा जाता तो बंगला में नोबेल बोलते हैं उपन्यास को अंगला क्वास्चन देखते हैं क्वास्चन अमबर आपसे 230 पूँचा क्या है क्या पूँचा है देख लेते हैं निम्लेकत में से कौन सा सुमिलत नहीं है नहीं बताना है आपके लिए बताएए स्यामा सुपने डाक्टर जगमौन से हैं आश्चर ब्रतांते अंबिका दत्ते व्यासे सो अजान एक सुजान देवदत्ते विवधबा विपत्ती के हो जाएंगे कौन राधा चरण गोस्वाम कोंसा सुमिलत नहीं है नहीं बताना है तो आप सभी का राइट आनसर होगा क्या होगा राइट आंसर हाँ अरुण जी विल्कुल विकलप नंबर आपको यहां पर सी राइट आनसर है सो अजान एक सूजान देवधत्त नहीं है क्योंकि बालकिश्न भट्ट जी का यह रचि अतिहासे को पन्यास बताना है कौन सा माना जाता है प्रिगत्ती जी क्या होगा राइट आंसर वताइए चार विकल्प हैं हिंदी का पिरता में अतिहासे को पन्यास जहासी की रानी नूर जहां हिर्दय हारणी या सम्राट असुग तो सही राइट आंसर है 211 में विकल्प नंबर आप सभी का यहां पर होगा सही राइट आंसर क्या होगा राइट आंसर जल्दी से बताईए मात कौन क्वास्चन पूंचा गया है और बिल्कुल सही राइट आंसर सभी लोग चैन कर रहे हैं विकल्प नंबर C में हिर्दय हार कि उर्दू उपन्यास चौगाने आपकवन्व मंधल शूत्र गोजान या फिर रंग्भूमी होगा राइट आंसर उर्दू पन्यास च्वागाने हस्ती का हिंदी रूप आंसर बताना है और विकल्प नंबर आप सभी का राइट आंसर होगा D यानि की रंग भूमी राइट आंसर लगा देते हैं रंग भूमी सभी लोग बिल्कुल सभी आंसर बता रहे हैं बिल्कुल चाहिछ सभी के लिए पता है मतलब और यहां पर देखिए दिये गए हैं उर्दू के बहुती महत्युकून उपन्यास हैं जिनका हिंदि में रूपांतरन हुआ है प्रेमचंजी के उपन्यास हैं असरारे माविद यह माना जाता है इसका हिंदी रूपांतरन देव इस्थान रहिश से हम खुर्मा और हम सबाव यह माना जाता है प्रेमा अर्था दो सक्षियों का बिवाई हिंदी रूपांतरन ही इसका हिंदी रूपांसरण है बरदान का ही हम सदन पूंचा जाता है गोसा है आफियत का भी पूंचा जाता हिंदी रूपांतरन प्रयामस्रम है तो अगाने हस्ती का तो पूंचा ही जाता है जिसका हिंदी रूपांतरन रंग भूमी है बिल्कुल सई कॉस्चन नमबर आप से यहां पर पूंचा गया है 233 मत्पून कॉस्चन है कि इनमें से कौन सा उपन्यास प्रेमे विवाय और सेक्स से संबंदत उपन्यास माना जाता है इरावती, तितली, कंकाल या फिर इनमें से कोई नहीं बताईए चार विकल्प दिये गए है 233 मत्पून कॉस्चन है और आप सभी का सही राइट आंसरों का 33 में विकल्प नमबर क्याओं का राइट आंसर कंकाल राइट आंसर लगा देते हैं बिल्कुल सही कंकाल ये जो है जैसंकर प्रसाज जी द्वारा रचत एको पर्ण्यास माना जाता है बिल्कुल सही आंसर चैन क्या है अंगला क्वास्चन देखते है क्वास्चन नमबर आप से पूंचा क्या है 234 वा क्वास्चन यहाँ पर चंद हसीनों के कतून किसकी रचना है बताए आगा हसर कास्मीरी या फिर मुंसी अजमेरी या फिर यहाँ पर पांटे वेचन सर्मा उग्रे या मुंसी सधा सुकलाल 234 में चैन करना है सही आंसर क्या होगा रइट आंसर कि चंद हसीनों के खतुन खालीस्तान किसकी रचना मानी जाती है तो ये मानी जाती है किनकी तो बिल्कुल चाहिए रॉलीजे विकल्प नंबर सी में राइट आंसर लगा देते हैं पांडे वेचन सर्मा उग्र सई आंसरूगा बिल्कुल सई आंसर आप लोगों ने चैन किया है पांडे वेचन सर्मा उग्रे सन 1927 में रचे 358 का विशाय हिंदू मिस्लम के प्रेया में इवन विवाय का इसमें चित्रन किया गया है बहुत बढ़िया अंगला कॉस्चन है हिंदी का पहला आंचले को पण्यास से कौन सा माना जाता है मेला आचल या फिर परती परिकता आदा गाउं या फिर बरुन की बेटी कॉस्चन नमबर आपका यहां पर दिया गया है 235 कॉस्चन और 35 का राइट आंचर होगा कि हिंदी का पहला आंचले को पण्यास माना जाता है कौन सा पय माना जाता है मेला आचल विकल्प नमबर एक जिन्वा ने भी चैन किया है उनका सही राइट आंचरों का महत्तुण क कॉस्चन पूछा क्या है पनिस्तोनात रेणु जी के यह पंजास है उनने सुच चंगन में इसका प्रिकासन हुआ है और हिंदी का पहला आंचले को पन्यास है इसका कथ जो है पूणिया जले के मेरी गंज गाउं की कता है इसमें रेनु द्वारा रचत आंचले को पन्यास है परती परिकता दिर्गतपा जुलूस कितने चौरा है पल्टु बाबु रोड रामरतन आदी जबकि जो आदा गाउं है ये राही मासुम रजा जी द्वारा रचत है और बरुन के बेटे के हो जाएंगे नागरजुन जी इनके द्वारा रचत उपन्यास माना जाता है अंगला कॉस्चन देखते है कॉस्चन मत पूण है जुलूस में नाच्चो बहुत गोपाल, मेला, आचल या फिर परती परीकता बताईए क्या होगा राही डांसर चार विकल्प है समान से उपेक्चित बांग्यों की जीवन गाता खालिस्तान उपन्यास में है तो बहुत पन्यास कौन सा है बेकल्प नंबर आपका पर भी राइट आंसरों का नाचीो बहुत गोपाल जनोंowने भी चैन किया है उनका सही राइट आंसर होगा नाचीो बहुत गोपाल सही आंसर लगा देते हैं बिल्कुल सही किन का उपन्यास है समान से उपेप्चित वंग्यों की जीवन गाता नाच्चोबत गोपाल में है जो है सस्री साहित पिकार अमरितलाल नांगर जी का उपन्यास है उनकी अब तक के उपन्यासों की लीक से हटकर सर्वताय मौले को उपन्यास माना जाता है इसमें महतर कहे जाने वाले अछूतों में भी अछूत है अभागे और अंते अजों की चारों पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर्पुर् वीडियो को like अवस्त कर लेंगे जन्होंने अभी तक वीडियो को like नहीं किया है एक बाद like कर लेंगे और रोज इसी तरह से सभी लोग आए नीलम जी लबली जी अर्वन जी नितू जी जस्वीर जी चांदनी जी अमन जी रिंका जी अनुका जी महराम जी राजकुमारी जी सबी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और लाइक से रवस्त करते जाएंगे जन्हों ने लाइक नहीं क्या है रॉली जी प्रमोट जी लगविंदर जी मंजू जी प्रिगती पाठक जी कुमारी अंजली जी अरुन जी और मेगा जी नामबीर जी अभिशेग जी सरीता जी मन अपनी क्लास होती है सबी लोग से रवस्त करें किया करें इस क्लास को सरीता तरपाठी जी सुनीता खालचा जी सोहिता सैनी जी और अमन जी बिलकुल सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद अनुका जी प्रमोट सैनी जी लगविंदर जी कुमारी अंजली जी सभी के आप इस चैनल को इस वीडियो को और मन्जू यादब जी बिलकुल सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आज के वीडियो में पस इतना ही सभी के लिए सुबरात्री और सभी के लिए